Hello and welcome to Gk Hub. Friends, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि जो अगला वीडियो होगा फ्रेंड्स वो इस पे होगा कि AMU BA hons का जो एंट्रेंस होता है उसमें टोटल कितने सब्जेक्ट्स हैं और वो सभी सब्जेक्ट जो हैं प्रत्येक स्टूडेंट को कैसे अलॉट होते हैं, इसी को लेकर के। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग पूरे इस पे डिटेल एनालिसिस करेंगे, लेकिन इसके पहले भी बहुत लोगों का पिछले वीडियो में कमेंट आए हैं, कुछ क्वेरी हैं, कुछ डाउट्स हैं, उसको हम हम लोग सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स हम लोग इन्फॉर्मेशन तो प्रोवाइड करते ही हैं, साथ ही साथ फ्री ऑफ कॉस्ट आपका पूरे सिलेबस को भी कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं, कुछ ग्रुप के थ्रू, कुछ व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू, तो कुछ यूट्यूब पे क्लास के थ्रू। तो friends, let's start the video. Friends, जो पहला क्वेरी है या फिर पहला जो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स का वो यही है कि अब तो हम लोगों ने कटअप भी देख लिया अपने आंसर की चेक करने के बाद, तो जिनको लगता है कि उनका सिलेक्शन हो रहा है उनका पहला क्वेश्चन यही है कि result कब तक आएंगे। तो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले क्लियर कर दूं कि result जो है आपका अभी तो जो एंट्रेंस एग्जाम्स भी जो बाकी कोर्सेज जो बच गए हैं उनका चल रहा है, लगभग पाँच अक्टूबर तक तो उसका एंट्रेंस ही चलने वाला है। उसके बाद भी कुछ कोर्सेज बचे हुए होंगे, जैसे स्कूल वगैरह का नाइन्थ और सिक्स क्लास का, तो उसका हो सकता है कि पंद्रह अक्टूबर तक तो आपका एक एंट्रेंस एग्ज़ाम ही चले, उसके एंट्रेंस होने के बाद ही चांसेस है आपके result आने का। तो जहाँ तक मुझे लगता है, या फिर कुछ सीनियर्स जो स्टूडेंट रह रहे हैं AMU में, कुछ पीएचडी वगैरह का स्टूडेंट्स हैं, कुछ एमए का, उनसे मैंने बात करी तो उन, उनका यही कहना है कि आपका जो result आना शुरू होगा वो या तो फिर लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर आना शुरू होगा, लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर, या फिर नवंबर के फर्स्ट वीक में आपका result जो है कंफर्म आने की पूरी चांसेस है। फ्रेंड्स, ये लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर या फिर नवंबर का जो है फर्स्ट वीक में आपका result आ जाएंगे। तो ये था आपका पहले डाउट का क्वेश्चन का आंसर। और सेकेंड जो डाउट है वो कुछ स्टूडेंट का कहना है कि मैं अभी क्या करूं, जैसे उनको लगता है कि उनका सिले-, उनका सिलेक्शन तो कंफर्म होने वाला है तो वे क्या करें, और जिनका सिलेक्शन नहीं होने वाला है या फिर कुछ डाउट में है, कुछ बॉर्डर पे है, कुछ का मार्क ये कट ऑफ, तो वे क्या करें। तो सबसे पहले तो जिनका सिलेक्शन होने वाला है फ्रेंड्स, कि कंफर्म है कि जो भी मैं हम लोगों ने कट ऑफ बताया था एग्जैक्ट या एवरेज कट ऑफ, उससे यदि आपका ज़्यादा मार्क्स हैं तो आप बिल्कुल भी ज़्यादा टेंशन मत लें। और आप प्रिपरेशन अभी क्या करें, अभी आप बेसिकली आप इंग्लिश यदि आपका स्ट्रॉन्ग नहीं है, आप हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से हैं तो आप थोड़ा इंग्लिश पे ध्यान दीजिए, कुछ कम्युनिकेशन स्किल को सुधारिए, या फिर अदर टाइप्स पे भी आप कर सकते हैं, कुछ एंजॉय भी कर सकते हैं।
और आप डॉक्यूमेंट्स जो भी इसमें लगता है उसको मैं नीचे बताने वाला हूँ, तो उसको आप डॉक्यूमेंट्स तब तक आप लोग रेडी रखिए। ये था आपका सेकंड क्वेरी का आंसर। जो थर्ड क्वेश्चन था आपका कि एडमिशन जो है सर ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, तो मुझे जहाँ तक लगता है वो 99% तो चांसेस हैं ऑनलाइन का ही, क्योंकि जो अभी आपके पिछले वाले जो जो ईयर वाले स्टूडेंट हैं, सेशन वाले स्टूडेंट हैं, उनका भी क्लासेस जो है ऑनलाइन ही चल रही है। तो मोस्ट प्रोबेबली आपका जो एडमिशन प्रोसेस जो भी हो वो ऑनलाइन ही होने वाला है। और ऑनलाइन होगा तो आपको थोड़ा सा बेनिफिट भी मिलेगा, आपको ज़्यादा परेशानी नहीं करना पड़ेगा, कॉलेज जाना नहीं पड़ेगा फिजिकली रूप से, तो ये बेनिफिट भी मिलते हैं कुछ इसका। तो ये हो गया आपका क्वेश्चंस का थर्ड क्वेश्चंस का आंसर भी कि आपका जो एडमिशन प्रोसेस होगा वो पूरी तरह से ऑनलाइन होने की पूरी संभावना है। और डॉक्यूमेंट्स फ्रेंड्स कौन सा लगता है, तो यदि ऑफलाइन हो रहा है तो उसमें थोड़ा ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स लगना पड़ता है, उसके लिए आपको फ़ोटो वगैरह बनवाने पड़ते हैं, दस लगभग वाइट, दस बैक ये कलर वाले बैकग्राउंड वाला, तो ये होता है। फिर उसमें आपको टी सी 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 जो इम्पोर्टेंट होता है फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट्स, उसको मैं एक बार बता दे रहा हूँ। उसमें आप टी सी क्लियर कर लीजिए अपना, टी सी जो स्कूल से आपको मिलता है उसको आप तो ले लीजिए, टी सी टी सी ले लीजिए। फिर सी सी आता है एक, फिर कुछ लोगों का माइग्रेशन भी होता है जो यूपी से बिलोंग नहीं करते हैं उनका माइग्रेशन भी होता है। फिर मार्कशीट जो होता है आपका मैट्रिक और टेंथ और ट्वेल्थ का, ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है वो आप रख लीजिए स्कूल सर से ले करके, यदि आपने अभी तक नहीं लिया है तो। ये हो गया आपका इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स। अगर डेट ऑफ बर्थ भी चाहिए, डी ओ बी जिसको कहते हैं, डेट ऑफ बर्थ भी यदि आपके पास नहीं है तो बनवा लीजिए। वैसे ये नहीं भी होगा तो आपका एडमिशन रुकेगा नहीं, लेकिन आपको ये बनवा करके तब तक आप लोग रख लीजिए। नेक्स्ट जो आपका क्वेरी था वो था कि Total subject कितने होते हैं एएमयू में, तो ये लास्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। Total subject लगभग ट्वेंटी के आसपास होते हैं, जिसको हम लोग देख लेते हैं, और उसका एलोकेशन कैसे होगा ये भी हम लोग देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं जैसा कि ये पिछले साल जिनका काउंसलिंग हुआ था उसका है ये। इसमें क्या होता है बेसिकली चाहे आपका सेलेक्टेड लिस्ट में हो या फिर वेटिंग लिस्ट में हो, सभी का जो है काउंसलिंग कराना पड़ता है, आपको चॉइस फिलिंग करना पड़ता है रजिस्ट्रेशन करने के बाद पोर्टल पे। वो कैसे किया जाता है, जब result आएगा तो हम लोग उस पर भी एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। इसमें बेसिकली हम लोग यही डिस्कस कर लेते हैं कि कौन कौन सा सब्जेक्ट होते हैं AMU BA honours के। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे फर्स्ट प्रेफरेंस जो इसने दिया था वो था यहाँ पे geography BA honours. Geography second में भी देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे दो जियोग्राफी, आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि AMU BA honours में जो है फ्रेंड्स दो फैकल्टी है, एक फैकल्टी ऑफ आर्ट है और सेकंड जो है फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस है। तो दोनों में ये जियोग्राफी आता है, फैकल्टी ऑफ सोशल में भी और फैकल्टी ऑफ आर्ट में भी, इसलिए यहाँ पे दो सब जियोग्राफी दिख रहा है आपको। थर्ड यहाँ पे इकोनॉमिक्स हो गए हैं, फोर्थ में आपको पॉलिटिकल साइंस है, फिफ्थ में यहाँ पे हिस्ट्री ऑनर्स है, फिर यहाँ पे नेक्स्ट है सोशल वर्क भी बीए ऑनर्स के अंतर्गत ही आता है। फिर नेक्स्ट देखते हैं सेवेंथ नंबर पे है बीए ऑनर्स इंग्लिश, काफ़ी क्रेज होता है इसका भी। फिर यहाँ पे लिंग्विस्टिक है, टेंथ नंबर पे है फ्रेंड्स सोशोलॉजी है, फिर हिंदी है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। फिलोसफी, कम्युनिकेटिव इंग्लिश काफ़ी डिमांडेबल सब्जेक्ट होता है ये भी। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड यहाँ पे बीए ऑनर्स पर्सियन या फिर कुरानिक स्टडीज़, संस्कृत है, उर्दू है, एजुकेशन है, इस्लामिक स्टडीज़ है और लास्ट जो है वो आपका वुमेन्स स्टडीज है। फ्रेंड्स ये आप देख रहे हैं तो दो फैकल्टी है ना, तो इसमें जितने भी लैंग्वेज वाले पार्ट आते हैं जैसे पर्शियन या फिर संस्कृत, उर्दू, इंग्लिश ऑनर्स, ये सब जो भी होते हैं, कम्युनिकेटिव इंग्लिश, ये सब होते हैं फैकल्टी ऑफ आर्ट में। और बाकी सब जब बच गए जो history, political, geography, sociology, education, ये सब जो हैं वो सोशल के अंतर्गत आते हैं, सोशल साइंस फैकल्टी के अंतर्गत आते हैं। तो इस पर भी हम लोग सेपरेट वीडियो बनाएंगे जब रिजल्ट आएगा तो कैसे चॉइस फिलिंग किया जाता है। फिलहाल आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी सब्जेक्ट हैं बीए ऑनर्स एमयू में। इसमें इस, इसका सभी का मैंने दे दिया, रिपीट कर दिया। एक बार फिर से मैं इसको स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा अच्छा से इसको। यहाँ पे इसका जो फ्रेंड प्रेफरेंस जो देख रहे हैं वो स्टूडेंट ने किया है, ये यूनिवर्सिटी की तरफ से नहीं की है कि मतलब ये ये है, ये अपने चॉइस के अकॉर्डिंग आपको करना होता है। आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चॉइस आप देख सकते हैं इस तरह से चॉइस ऑर्डर जो है दिया जाता है। नंबर वन पे जियोग्राफी रखा है, सेकंड पे भी जियोग्राफी है। जियोग्राफी का काफ़ी डिमांड होता है इसलिए कुछ लोग रखते हैं। तो फ्रेंड्स आप सब्जेक्ट यहाँ पे देख लिए हैं, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग अभी से ही सोच करके रखिए। यदि आपका कटअप जो है कटअप के पार है, आपका मार्किंग कटअप के पार है, तो आप लोग पहले से ही सोच करके रखिए ताकि बाद में जो है ज़्यादा कन्फ्यूजन ना होना पड़े। और यदि किसी को, बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन भी होता है कि कौन सा सब्जेक्ट ले कौन सा नहीं ले, तो आप लोग देख लीजिए यही सब्जेक्ट आपको मिलने वाला है। इन्हीं में से जिसमें भी आपका इंटरेस्ट हो और नहीं भी हो, अगर लेना चाहते हैं तो उसको पढ़ करके पहले देख लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स बाद में जब लेने के बाद काफ़ी दिक्कत होता है, क्योंकि चेंज तो हो जाता है ऑनर्स पेपर, लेकिन काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स ये तो हो गई आपकी चॉइस की बात कि आपको प्रेफरेंस देना है आपके चॉइस के अकॉर्डिंग, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपको ये जो चॉइस आपने नंबर वन पे रखा है वो मिल ही जाए आपको, क्योंकि फ्रेंड्स ये डिपेंड करता है आपके मार्क्स पे, आपका मार्क्स कितना गेन कर रहे हैं आप उस पर डिपेंड करता है। यदि आपका फोर्टी फाइव प्लस मतलब फिफ्टी के अराउंड आसपास रह रहे हैं तो आपका फर्स्ट प्रेफरेंस लगभग मिल जाएगा, चाहे आप कोई भी उसमें दिए हो, जियोग्राफी हो, पॉलिटिकल हो, या फिर इकोनॉमिक्स हो, या फिर इंग्लिश ऑनर्स हो, कोई भी हो। यदि आपका फोर्टी फाइव प्लस है या फिर फिफ्टी के आसपास है तो आपको पूरा चांसेस है कि आपका फर्स्ट प्रेफरेंस मिल जाएगा। लेकिन इनसे जिसका कम मार्क्स है, थोड़ा सा कम मार्क्स है उनका, तो एडमिशन तो उनका होगा, लेकिन उनका जो फर्स्ट प्रेफरेंस ना मिल करके हो सकता है थर्ड प्रेफरेंस मिले, फोर्थ प्रेफरेंस मिले, या फिर ये भी हो सकता है कि आपको सबसे लास्ट वाला प्रेफरेंस भी मिल सकता है। जैसे यहाँ पे संस्कृत है, इसको जल्दी कुछ कोई लोग लेना नहीं चाहते हैं तो ये मिल सकता है, या फिर इस्लामिक स्टडीज़ का तो इसका तो खैर डिमांड होता है, ये नहीं मिलने वाला है। फिलोसफी वगैरह का कम डिमांड होता है, सोशोलॉजी वगैरह का कम डिमांड होता है, तो ये सब सब्जेक्ट मिलते हैं जिनको कम मार्क्स होते हैं उनको। तो जिनका भी अच्छा मार्क्स है वो तो अपना प्रेफरेंस ऐसे दिया जाता है ऊपर ही, अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। बाकी जो है अलॉट किसको होगा किसको नहीं होगा ये तो डिपेंड करता है आपके मार्क्स पे और यूनिवर्सिटी पे। यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग जो है आपको अलॉट करेगी। यदि आपको चाहिए तो आप पेमेंट कीजिए और नहीं चाहिए तो आप कैंसिल भी कर सकते हैं। हालांकि यदि आप ले ले रहे हैं कोर्स, जो भी आपको सब्जेक्ट अलॉट हो रहा है आप उसको ले ले रहे हैं। मान लीजिए कि आपको संस्कृत मिल रहा है, आपने ले लिया उसको, संस्कृत जो है आपके सोलह नंबर प्रेफरेंस पे है, संस्कृत आपको मान लीजिए कि मिला, फिर आपने पेमेंट भी कर दिया, तो आपके पास एक ये चांस होता है कि अगर कोई स्टूडेंट है जिसको पंद्रह नंबर ये जो है चॉइस मिला है कुरानिक स्टडीज़ और उसने अपना एडमिशन कैंसिल कराया या फिर नहीं ले रहा है, किसी वजह से काउंसलिंग नहीं करा रहा है, तो वो वाला आपका जो है अपग्रेड होकर के अपग्रेडिंग के थ्रू आपको ये मिल सकता है, या फिर हो सकता है पर्सियन तक भी आ जाए, या फिर कुछ और लोग छोड़े तो हो सकता है आपको कम्युनिकेटिव इंग्लिश भी मिल जाए। तो आपको छोड़ना नहीं है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट मिले आपको ले लेना है। ऐसे ऑनर्स पेपर मैं बता दूं कि फाइनल ईयर में जाने के बाद फाइनल ईयर में जाने के बाद ऑनर्स पेपर जो है आपका चेंज भी हो सकता है, इसलिए आपको छोड़ना नहीं है। चाहे कोई भी सब्जेक्ट मिले, AMU का नाम ही काफ़ी है, आप उसमें एडमिशन ले लें। और आपको जो सब्सिडरी सब्जेक्ट जो दो होते हैं उसमें से कोई एक को आप फाइनल ईयर में जाने के बाद आप अपना मेन सब्जेक्ट भी बना सकते हैं, ऑनर्स पेपर भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।